राम मंदिर प्रान प्रटिष्ठा सम्हारों के लिए 22 जन्वरी की तारीख ही क्यों चुनी गई है 22 जन्वरी 2024 को दोपेर 12 वजकर 20 मिनिट पर बड़ी धूम धाम से अयोध्या में राम मंदिर की प्रान प्रटिष्ठा और अभिशेक किया जाएगा यहां कारिक्रम प्रधान मंत्री मोधी भारत के मशूर खिलाडियों, फिल्म सितारों, अध्यात्मिक नेताओं और व्यापारियों सहित कई सामान व्यक्तियों की उपस्तिती में किया जा रहा है आए जानते हैं 22 जन्वरी 2024 को ऐसा क्या खास है हिंदू पराने कथाओं के अनुसार प्रभूश्री राम का जन्व अभिजीत मोरत में म्रग शीर्ष, नक्षत्र, अमरिज सिद्ध और सर्व सिद्ध योग के संगम पर हुआ था आए जानते हैं इन सब मोरतों और नक्षत्रों का महत्व अभिजीत मोरत दिन का सबसे शुब और शक्तिशाली समय होता है यह लगभग 48 मिनिट तक चलता है यह सूर्योदय और सूरियास्त के बीच के 15 मिनिट में से 8 मिनिट होता है 22 जन्वरी 2024 को अभिजीत मोरत दोपैर बारा बचकर 16 मिनिट से शुरू होगा और बारा बचकर 69 मिनिट पर समाप्थ होगा यह हिंदूों के लिए एक शुब समय है क्योंकि इस अभधी के दौरान भगवान शिव्द ने राक्षे श्त्रपुरा सुर का वद गिया था हिंदू पराने कथाओं के अनुसार यह अभधी भ्यक्ति के जीवन से नकरात्मक उर्जा को दूर करती है अब बात करते हैं म्रग शीर्ष नक्षत्र की वेदिक जोतिश के अनुसर म्रग शीर्ष 27 नक्षत्रों में से पांच्वा नक्षत्र है जो ओरियन नक्षत्र का प्रतिनिद्व करता है म्रग शीर्ष का अर्थ है हिरन का सर आपको बता दे म्रग शीर्ष नक्षत्र में जनम लेने वाले लोग अच्छे दिखने वाले आकरशक, महंती और बुद्धिमान होते हैं जैसे हमारे भगवान प्रभूश्री राम थे 22 जनमरी को म्रग शीर्ष नक्षत्र तीन बच कर बावन मिनिट पर शुरू होगा और 23 जनमरी 2024 को साथ बच कर तेरा मिनिट तक रहेगा अब बात करते हैं अमरित सिद्ध योग और सर्व सिद्ध योग की जो तिशी में महत्व है कि इस योग में कोई भी बड़ा काम और खास काम करने से उसमें सफलता और सिद्धी प्राप्त होती है म्रग शीर्ष और सोमवार 22 जनमरी का दिन संयोग से अमरित सिद्ध योग और सर्व सिद्ध योग का शुब समय बन रहा है जो सोमवार को सुबह 7 बच कर 13 मिनिट से शुरू होगा और मंगलवार को सुबह 4 बच कर 58 मिनिट तक रहेगा इन सब कारणों से अयोध्या में राम मंदिर की प्राण प्रचिष्टा और अभिशेग समहारों के लिए आदर्श तिथी बन जाई और यह सारे संयोग मिलकर वहीं समय हो जाता है जिसमें हमारे प्रभूश्री राम ने धर्ती पर जनम लिया था यहा ह हमारे लिए सभाग्य की बात है कि इस अध्भुश्र समय और आयोजन का हमें इस कल्यूग में भी अनुहूती और दर्शन करने मिलेगा